भारत और बांग्लादेश के बीच दो मैचों की Test सीरीज का पहला मैच 19 सितंबर को खेला जाएगा, जिसको लेकर BCCI पहले ही Team India के 16 सदस्यीय स्क्वाड का ऐलान कर चुकी है। Rohit Sharma एक बार फिर से टीम की कप्तानी करते हुए दिखाई देने वाले हैं। इसके अलावा Virat Kohli भी लंबे समय के बाद Test क्रिकेट में वापसी करने वाले हैं। पहला मुकाबला चेन्नई में खेला जाएगा। इस मैच में Rohit Sharma और Virat Kohli नहीं, बल्कि ये युवा खिलाड़ी तहलका मचा सकता है। इन दिनों यशस्वी जायसवाल दलीप ट्रॉफी 2024 में खेल रहे हैं। इस टूर्नामेंट में जायसवाल इंडिया बी टीम का हिस्सा है। हालाँकि पहला मैच उनके लिए खास नहीं रहा था। अब जायसवाल बांग्लादेश के साथ होने वाली Test सीरीज में धमाल मचाते हुए दिखाई दे सकते हैं। इस सीरीज में Rohit Sharma और यशस्वी जायसवाल की जोड़ी Team India के लिए ओपनिंग करती हुई दिखाई दे सकती है। जायसवाल ने अपना आखिरी Test मुकाबला England के खिलाफ खेला था। इस सीरीज में जायसवाल ने England के गेंदबाजों की जमकर कुटाई की थी। इस सीरीज यशस्वी ने दो दोहरे शतक लगाकर तहलका मचा दिया था। जायसवाल इस सीरीज में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज भी थी। अब एक बार फिर से भारतीय टीम को जायसवाल से ऐसे ही शानदार प्रदर्शन की उम्मीद होगी। England के खिलाफ सीरीज का तीसरा मैच विशाखापट्टनम में खेला गया था। इस मैच की पहली पारी में जायसवाल ने 209 रनों की पारी खेली थी। इसके अलावा चौथा मैच राजकोट में खेला गया था। इस मैच की दूसरी पारी में यशस्वी ने नाबाद 214 रन बनाए थे। अब जायसवाल से बांग्लादेश के साथ होने वाली Test सीरीज में भी फैंस को दोहरे शतक की उम्मीद होगी।